Hello Everyone, Welcome to Study Zone इस वीडियो में मैं आपको इंडिया और इंटरनेशनल डेली करेंट अफेर्स के कोश्चन्स बताऊंगा ये कोश्चन्स 12 जुलाई के हैं और जल्द ही हमारे और भी वीडियो आने वाली है हमारे नई वीडियो के अपडेट पाने के लिए Study Zone को सब्सक्राइब जरू करें और नोटिफिकेशन बेल का बेटन जरू दबाए ताकि हमारे नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिकर ज़रू बताईए और इस वीडियो को जया जयादा लाइक और शेयर करें आपका पहला कॉश्चन है जुलाई 2018 में एशिया कप तिरंदाजी में भारत ने कितने पदग जीते हैं तो इसमें अंसर आएगा बारत ने कुल चार पदग जीते हैं और इस टूर्णामेंट में दक्सिंड कोरिया पहले स्थान पर और ताइवान दूसरे स्थान पर रहा नेक्स्ट कुश्चन है किस देश ने आर्थी विकास को बढ़ाने के लिए अरब देशों के साथ तेल और गैस प्लस मॉडल सुरू किया तो इसमें अंसर आएगा चीन ने चीन के राष्टपती सी जिनपिंग ने शिर्ष अरब अधिकारियों को बताया कि अरब राज्यों में आर्थी विकास के लिए चीन 20 अरब डॉलर का रिण परदान करेगा नेक्स्ट क्रेशन है 2018 में राज्यों के लिए सरकार की इज ओफ डूइंग बिजनिस रिपोर्ट के तीसरे संस्क्रण में कौन सा राज्या सीर्ष स्तान पर रहा तो इसमें असर आएगा अंद्र प्रदेश राज्या और इसके बाद हरियाना जारकंड गुजराच अतिसग सरकार के इज ओफ डूइंग बिजनिस कदम का उद्यश्या राज्यों के बीच निवेश को आकर्शित करने और बिजनिस के माहौल को लेकर स्परदा को बढ़ाना है इसमें आसर आएगा सविदान की आठवी अनुसूची में दर्ज 22 बाशाओं में से किसी भी बाशा का परियोग किया जा सकता है इसमें आसर आएगा अंग्रेजी बाशा भारत के सविदान की आठवी अनुसूची भारत गंडराज्य की आधिकारिक बाशाओं की सूची है और भारते सविदान के अनुचे 344,1 और 351 में इन बाशाओं को आधिकारिक बाशा के रूप में सूचिबद किया गया है और ये 22 बासा आये हैं अस्मिया, बंगाली, बोडो, डोंगरी, गुजराती, हिंदी, कंदड, कस्मीरी, कौंकणी, मैथली, मलियालम, मनिपुरी, मराथी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संताली, सिंधी, तमिल, तेलगु और उर्दू नेक्स्ट कुछन है, हाली में आई रिपोर्ट के नुसार, ट्वीटर पर दुनिया में सबसे ज़्यादा किस महिला नेतर को फोलो किया जाता है, तो इसमें आंसर आएगा, सुस्मा सवराज को एक पॉइंट एक करोड से अधिक फोलोर्स के साथ भारते विदेश मंतरी सुस्मा सवराज, दुनिया के सबसे ज़्यादा फोलो किया जाने वाली महिला नेता है, जबकि अमेरिका के राश्टपती डॉनल टर्म और पॉप फ्रांसिस के बाद, भारत के प्रदार मंतरी नर इंडोनेसिया के सबांग बंदरगा को विक्सित करने का समझोता करने के दो महिने के बीतरी बारते नो सेना के एक युद्पत आइनेस सुमित्रा को वहां पहुंचा दिया गया है प्रतिष्ठित साहितिक प्रुष्कार की 50 विवर्सकार को चीनित करने के लिए पिछले पास दसको में गॉल्डन मैन बुकर प्रुष्कार किसने जीता तो इसमें आंसर आएगा सिरिलंका में जन्मेक अनाइडाई कवी और उपनियासकार माइकल ओंडाटेस की रचना दे इंगलिस पेशन्ट को पिछले पास दसको में मैन बुकर प्रुष्कार जीतने वाला सरफसेस्ट उपनियास गोशित किया गया है समझोता ग्यापर्म पर अस्ताक्सर करने वाले राज्य सबा के पहले अद्धक्स कोन बने तो इसमें आंसर आएगा M. Venka Naidu किस हाइकोर्ट ने CBSE को अदेश दिया कि तमिल वाश्या में राज्य पातरता वे परवेश परिक्षा देने वाले उमिदवारों को 196 Grace Marks दिये जाए तो इसमें आंसर आएगा मदरास हाइकोर्ट ने Next Question है हाली में किस राज्य की पुलिस ने एक सर्कुलर जारीकर का की बड़ा हुआ वजन नई गटाने पर स्टेट रिजर्ब पुलिस के करमचारियों के खिलाफ कारवाई की जाएगी तो इसमें आसर आएगा करनाटक पुलिस ने Next Question है के अंदर सरकार ने हाली में GST कानून के तैत के अंदर जी एस्टी राज्य जी एस्टी और एकिकरत जी एस्टी और राज्य सव शती पूर्ती कानून में कितने संसोदनों को परस्ताव दिया है Next Question है उतर कोरिया के साथ प्रमाणू निरस्ती करन समझोदे के बाद बना सकारात्मक माहौल बनाए रखने के लिए किस देश ने अपना ग्रिशम कालिन ऐसे ने अभ्यास स्थगित कर दिया है तो इसमें आंसर आएगा दक्सिंड कोरिया ने Next Question है World Interactual Property Organization के नुसार 2018 में कौन सा देश IT सेवाव के निरियात के मामले में लगातार दूसरे साल दुनिया में अवल रहा तो इसमें आंसर आएगा भारत Next Question है निमलिकित में से किस दिन विश्व जनसंख्या दियोस मना जाता है तो इसमें आंसर आएगा 11 जुलाई को और इस बार की थीम है Family Planning is a Human Right Next Question है हाली में किस्तान पर MSME के लिए भारत कोरिया टेकनोलोजी एक्सचेंज के इंदर की स्थापना की गई तो इसमें आंसर आएगा भारत और दक्सिंड कोरिया के शुक्षम लगू और मध्यम उद्यवगो को साजा मंच उपलब्द कराने के उद्यशे से नई दिल्ली में भारत कोरिया टेकनोलोजी एक्सचेंज के इंदर की स्थापना की गई नेक्स्ट कोशन है किस देश में स्थीत ब्रिटिस सेनिको की संख्या में बढ़ोतरी किया जाने की गोशना की गई है तो इसमें आसर आएगा अफगानिस्तान में एस्थीर सुरक्ष स्थीती में मदद करने के लिए वहां सेनिको तथा सेन्य साजा सामान में विर्दी करने के लिए ब्रिटी सरकार अपने सेनिकों की संख्या में दोगुनी बड़ोत्री करने का विचार कर रही है। नेक्स्ट कुछन है ग्रह मंतराले दुआरा 18 जलाई को अपरादिक कानून संसोधन विदेग 2018 को मंजूरी के लिए संसत में पेश किया जाएगा। जिसके संबन में कौन से कतन सथा है। आपका पहला पॉइंट है 21 अपरेल को कानूनी अपराद संसोधन अध्यादेश जारी किया गया था। इसके तैट 12 वर्ष से कम किल लड़कियों के साथ बलातकर के दोशियों को मिर्तुदंड का प्रावदान रखा है। नेक्स्ट है महिलाओ के से बलातकर के मामले में नियूंतम सजा 7 साल से बढ़ा कर 10 वर्ष कर दी गई। तो इसमें आपके ये सभी पॉइंट्स ठीक है तो आपका अंसर आएगा उप्शन F उप्योग सभी सही है। नेक्स्ट क्रश्चन है हाली में खादे सुरक्ष्या और मानक प्रादिकरण ने स्वास्ते FMCG यानि Fast Moving Consumer Goods के लिए कौन सा बियांसरू किया। तो इसमें आपके आएगा इट राइट मॉमेंट्स नेक्स्ट क्रश्चन है हाली में भारत कोरिया प्रयोदोगी की विनी में केंदर का उद्गाटन कहां किया गया। तो इसमें आपके आएगा नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्रश्चन है हाली में विपो यहनी World Interactual Property Organization द्वारा जारी Global Innovation Index 2018 में भारत की रैंक कौन सी है। तो इसमें आपके आएगा 57th नेक्स्ट क्रश्चन है हाली में किस दुर संचार कंपनी ने देश की पहली इंटरनेट टेलिफोनी सेवा को लॉंज किया है। तो इसमें आएगा BSNL ने और इसे Wings का नाम दिया गया है। BSNL उपोगता स्मार्टफोन टेबलेट या लैप्टॉप पर SIP क्लाइंट अप डाउनलोड कर इंटरनेट कॉलिंग कर सकेंगे। SIM कार्ड या मोबाइल नेट्वर्क जरूरी नहीं होगा। नेक्स्ट क्रेशन है हाली में भारत ने किस देश के साथ उर्जा, खेल, सडक, जाजरानी सहीत, दस समझोते, वैएक, दस्तावेज, टोटल यानी 11 होगे पर हस्ताक्सिर किया है। तो इसमें अंसर आएगा दक्सिंड कोरिया के साथ। नेक्स्ट क्रेशन है GDP यानी Gross Domestic Production के मामले में किस देश को पीछे चोड़ कर भारत दुनिया की 60 सबसे बड़ी अर्थवयवस्ता वाला देश बन गया है। तो इसमें अंसर आएगा फ्रांस को पीछे चोड़ कर। और इस रपोर्ट में यह भी एनुमान लगाया गया कि वर्ष जोजार 32 तक अमेरिका और चीन के बाद भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ी अर्थवयवस्ता वाला देश से बन जाएगा। नेक्स्ट कुछन है लोनली प्लैनेट के सीर्ष पांच 2018 बेस्ट इन एशिया सूची में भारत के किस स्थान को चोथा सबसे अच्छा प्रियाटन स्थल का स्थान मिला है। तो इसमें आशर आएगा पस्चिमी गाट को नेक्स्ट कुछन हाली में खबरों मेरा सबांग बंदरगा का संबंद किस देश से है। तो इसमें आशर आएगा इंडोनेशिया से नेक्स्ट कुछन हाली में खबरों मेरा सद मर्दगम के संबंद में कौन सा कतन सत्त है। तो इसमें आंसर रहेगा option B, हाली में इसे patent परदान किया गया है Next question है भारते विश्विद्याले Association के नई अध्यक्स के रूप में किसे नियूत किया गया है तो इसमें आंसर आएगा संदीप संचेती को Next question है देश का पहला नीजी मानव रहीत वे बुलट पुरूफ विकल नियर्माण का रखाना कहां शुरू किया जा रहा है तो इसमें आसर आएगा कोटा में Next question है हाली में बुटान के मीडिया कर्मियों के लिए पांच दिवशे शमता विकास कारेकरम का आयोजन कहां किया जा रहा है तो इसमें आसर आएगा नई दिल्ली में कल के Current Affairs के questions में से आपके लिए कुछ question है जिसका अंसर आपको comment box में लिखकर बताना है अपका पहला question है भारत की परमुक जिमनास्ट दिपा करमाकर ने तुर्की में मरसीन में FIG Artistic Gymnastic World Challenge Cup के किस event में संट पतक जीता है आपके options है उनवेन, Bars, Balance Beam, Floor और Vault Next question है Thailand के उस गुफा का क्या नाम है जाव असे 12 बच्चों और उनके कोच को निकालने का अबियान चलाया जा रहा है आपके options है मेयोंग, केनी लॉंग, थामलुआंग और इरनॉल Thank you guys for watching our video Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams और subscribe के साथ आप notification bell का भी बटन जरूर दबाए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए अब आप हमें Facebook लिंक पर भी follow कर सकते हैं हमारा Facebook लिंक नीचे दिवा हुआ है आप इस पर जाकर हमें Facebook पर follow कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियो आप तक Facebook के दिवारब भी पहुंच सकें